आपका exercise 5.1 बच्चों देखो आज आपका chapter नंबर पाच्वा सुरू होगा class 9 की मैथ में और पाच्वा चैप्टर आप जानते हो कि यूकलीड का जो है वो ज्यामिती का परिचे है तो यूकलीड की ज्यामिती का परिचे के जो chapter का material है उसको सुरू करने के पहले आपको ये पूरी खरनी पड़ेंगी बिंदू किसे कहते हैं इसकी परिभासा आप समझ लो इसका concept समझ लो बिंदू समतल में इस्थिती को बताने के लिए एक सूच्म चिन है ना तो इसकी मुटाई होती है ना लंबाई होती है और ना ही चौडाई होती है कुछ भी नहीं होता इसमे यह पहली परिभासा है बिंदू का चितर अगर बनाए तो ऐसे कोई चीज रख तो कहीं यह बिंदू हो गया जिसे point बोलते हैं या फिर दूसरी परिभासा है चोटी सी कि कलम या पैंसिल के नोग को साधे कागज पर दबाने से जो चिन बनता है चुभाने से वो बिंदू क यह चोटी सी प्यारी सी परिभासा है इसे आप नोट कर लीजिए concept आप समझ गये होंगे उमीद करते हैं उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं अगला point होगा हमारा रेखा रेखा के बारे में आप परचित हो लेकिन हम उसको दिखाएंगे definition ध्यान से देखना class को पूरा देखना कहीं मत जाना जल्दी लिख लो तो आप पहला समझ गये दूसरा है बच्चों रेखा रेखा किसी कहते हैं जिसे इंग्लिस में लाइन बोलते हैं आपने अभी-भी सीख लिया था कि क्या सीखा था बिंदू किसी कहते है परिभासा देख लिया ना कि पैंसिल या प बिंदू कहलाता है यह उसी पर अधारित है दो बिंदू को मिलाने वाली आकरती जो होती है या जो भी चीज बनता है दो बिंदू को मिलाने पर वो रेखा कहलाती है जैसे दो बिंदू हमने मानलो यहां पर लिया था A और B इसको हमने मिलाया तो बीच में जो यह आकरती ब कि यह क्या है इसको मैंने मिला या इंग्लिस में कर लाइन बोलते हैं और यह सीधी लाइन जिसे सरल देखा भी कहा जा सकता है संबगे तो जलदी से नोट कर लिए अगर कुछ भी कहाई तो आप ने संग कोछ कमेंट करके बताइए अगला बहुत ही महात्वपुड एक और पॉइंट है लाश्ट पॉइंट है जिसे कहते हैं प्रिष्ट या सर्फैस बहुत ध्यान से देखना 2D आपने सुना होगा 2D आकरती और 3D आकरती तो बच्चा लोग 2D आकरती वह होती है इसके बारे में बताएंगे पहले इसका मतलब होता है 2D आयाम 3D मतलब होता है जिसमें मतलब एक से अधिक आपको इस दिख सके हैं यह सब्सक्राइब सके हैं वह थी दैमेंशनल होती है जैसे एक परकार से आप जान लो आपने देखा होगा क्यूब आई देखा होगा लूडवाली गुट्टी गरें तो यह क्या ह थ्री डामेंशनल है लेकिन अगर हम बात करें पेपर की यह वाइड बोर्ड देखो तो यह क्या है टू डामेंशनल है क्योंकि इसमें कोई बीचेस मोटाई नहीं होती है सिर्फ और सिर्फ क्या होता है एक फ्लेट आकरती होती है तो बस ऐसे समझे लो दो आया मोली आया देखो दोनों में नेतर समझे लो बच्चा ये क्या है यह ट है यह यहां इसमें नहीं होन्य है जरत को यह क्या है इसमें लंबाई और चोडाई है बस मतलब स्वरी लंबाई चोडाई तो कुछ नहीं एक प्रकार से आजानलो यह सरकल रूप में है यह क्या है टू-डामेशनल है लेकिन क्यों एकटी सेफ था यह क्या है और जो क्यू कर लेकिन हखे छीNow to youth World ल Megier विए थरीदी सेफ बोलते हैं 11as गोलाई है नीचे देखो अगर मैं इसको पल्टे कर दूँ ऐसे आप इधर साइड में देख लो यह 3D सेफ है समझ में आया ना 2D 3D अकृति क्या होती है बस अब इसके आगे आपको क्या बता है आप समझ गये होंगे आगे बढ़ें चलिए ध्यान से देखना इसको नोट कर कर लो जिनको करना जल्दी करो अब चलिए आपकी किताबी कहानी क्या है उसको देखते हैं क्लास नाइंथ की एंसी आटी मैथमेटिक्स चैटर नंबर पांच एक्सरसाइज 5.1 कुश्चन बहुत ध्यान से देखना पहला सबल कहता है कि निम्न कत्रों में से कौन सत्य है कौ बताओ बच्चा क्यों सही है अगर आपने कह दिया गलत है तो फिर क्यों गलत है मतलब ऐसे कहें कि आप छुटी नहीं पाने वाले हैं तो मैं उसको पूरी तरह यहां पर डीटियल में बताऊंगा इंड तक देखना वीडियो इसकिब मत करना कि एक बिंदू से होकर जाने अनंत रेखाएं थे कहानी जो है और यह लगा या सथर लाहीं आप रिंग देना असत्य ब्रेकर्ट में लिखना एक बिंदू से होकर जाने वाली अनंत दूसरा ध्यान से देखो बहुत ही प्यार से देखना कह रहा है कि दो भिन बिंदुओं से होकर जाने वाली असंख रेखाए हैं मतलब इसकी खोपड़ी ही उल्टी है हर जगा उल्टा बोल रहा है दो भिन बिंदू मतलब दो अलग अलग बिंदू आपको मैंने बताया था ज लिमिटेड हो जाएंगे फिर यहां से वहां वहां से वहां मुर्गी की दोड़ गूर तक बस तो इतना जान लो कि दो भिन बिंदूओं से होकर सिर्फ एक रेखा खीची जा सकती है बस रेखा समझ गये ना बाकी आप टेना मेड़ा इदर कर दो कि कहीं को वालग बात है तो यह कंसेप्ट आप सीख रहे हो गया दो तीसरा देखो क्या कहता है बहुत ध्यान से देखिए आप वीडियो आनलाइन देखना अगर पढ़ना है तो डाउनलोड नहीं करेगा कोई भी ब करेंट नहीं है तो मत देखो अगर कोई समझ से आ तो नंबर पर संपर करो हल किया जाएगा लेकिन आनलाइन देखो ठीक ना अगले किसमें जो पॉइंट है ध्यान से देखो क्या कहते हैं कहरा कि एक सांत रेखा दोनों और अनिश्चित रूप से बढ़ाई जा सकती है पह कहा जाता है यानि हम जिसे रेखाखंड बोलते हैं उसी को यूकलिट बाबा सांत रेखा कहते थे ठीक तो यह सांत रेखा है मतलब रेखाखंड को ही सांत रेखा कहा जाता है यह समझे लो तो अगर कोई रेखाखंड है तो आप पढ़े हो कि रेखाखंड दोनों और यदि दो बृत बराबर हैं तो उनकी तिरिज्जाएं बराबर होती हैं ये तो ऐसे हुआ उल्टा चोर कुतवाल खोड़ाटे हैं अभी तक इनकी पहचान होती थी बृत महराज की बराबर अगर बृत की बात हो कि अगर दोनों बृत की तिरिज्जाएं बराबर हैं तो बृ बीच में इस्थित बिंदू होता है, उसे केंद्र बोलते हैं, और केंद्र से जो परिधी को मिलाती है, ये रेखा तृज्या कहलाती है, अब ये किसी भी तरब को मिला सकती है, ब्रित बराबर होंगे, तो आप फिया नुमान लगा लो, बच्चा लो, की जो ये रेखा ऐसे म सत्य कारण क्या है क्योंकि बराबर त्रिज्य की बराबर त्रिज्या वाली बृत हमेशा बराबर होती है कारण लिख देना क्योंकि बराबर त्रिज्या वाली बृत हमेशा बराबर होती है जल्दी करो फटा पर नोट करो बच्चा यह बहुत ही महत्रपूर्ण है अगला पा Q और PQ equal XY तो क्या AB XY के बराबर होगा हाँ बिलकुल होगा देखो कैसे आकरती 5.9 यही है जो मैं बनाया हूँ इसमें कहरा कि AB के बराबर है कौन यह PQ बराबर है तो मालो बच्चा यह 5 cm है तो यह भी कितना है 5 cm है यही बोल रहा है और यह फिर क्या कहरा आगे देखो आगे क बच्चा यही जो पी क्यू है यह पीकी है और यह फिर 5 ही है तो फिर फिर सींपल सी बात होगा देखो यहां से कहानी देखेंक्त है तो समझ गए इस तरह से आप पूरा question companidamente हो चुका है जल्दी से只数ством कल लेजी चाप लीजिए उसके लाद हम आगी चलते हapan नेक्स्ट कुईश्टन पर बहुत ही मांदारी के साथ देखना बच्चा लोग भागना मत कलास को पूरा देखो खूब सेयर करो अपने साथियों में जिससे कि आपको इस तरह से कमपलीट सलूसन मिल सके एक भी कुईश्टन एक भी पार्ट हम नहीं छोड़ेंगे लेकिन आप खूब सेयर करो जादा फिजादा लोग देखने चाहिए तब ही इस तरह से कलास मिलेगी ने तो फिर हम बीच बीच का कुईश्टन बताएंगे फिर चोड़ देंगे फिर आप जिन्हें परिभासित करने की अवस्ता है वह क्या है और आप इन्हें कैसे परिभासित कर सकते हैं या कैसे परिभासित कर पाएंगे तो पहला नंबर है बच्चा समानतर रेखाएं समानतर रेखाएं पहले आप इसे अच्छे से समझ लो फिर लिखना या ना लिखना या आ जैसे मैंने यह दो प्यान कर दिया तो यह समांतर रेखा है आपने रेलवे की पट्री देखा होगा हमेशा आई से होती है आई से तो नहीं होती ना एक पट्री इधर को एक इधर हो नहीं आई से होती ना रेलवे की पट्री हमेशा क्या होती समांतर होती है जैसे देखो यह इनको बच्चा चाहे जिधर को बढ़ाओ और जितना बढ़ाओ, यह कभी भी एक दूसरे को काटेंगी नहीं, यह क्या है समथ्र रेखाएं, इसके विपरीत, वह रेखा हैं जिनको आगे बढ़ाने के बाद, इक दूसरे को ऊपर चढ़ जाती हैं, इसको मायत की भासा में च दिए पार्ति शहदित बोलेंगे इंटेरिकट बोलेंगे लेकिन मैं आपको इसलिए बतारा हूँ जिससे आपको वह समझ में आजाएं तो आपको क्या समझ में, वहरेखाएं वहरेखायitious जो 1-2 कभी नहीं मिलती है वो समानतर रेखाए कालाती है लिखो कांपी खोल के मैं किसी का नाम नहीं लूँगा आज याद रखना देखो परसांद जी जुड़े हुए है अनुसका और कौन है भाईया प्रीती और मोहिद मैं देख भा रहा हूं सबका कमेंट मैं किसी का कमेंट नहीं बोलूँगा अ अगर आपके घर में बास वाली सिंड़ी जिस पर चड़ते हो तो उसमें डंडे जो है देखो खो समांतर कर्म में ऐसे लगे रहते हैं hugs आ chronood रखन वक्रां gehört यह हैं समांतर को सरल रेखा पहले से खिची है इस पर शम-कौण बनाने वाली रेखा लंब रेखा कालाती आप ऐसे भी लिख सकते हो सरल रेखा पर लंब रेखा है जो दोनों और कौण बनाती है ये सरल रेखा पर गिरने वाली वो रेखा जो दोनों और कौण बनाती है इधर भी कौण बनाती है इधर भी बनाती है यहाँ यहाँ वो लंब रेखा कालाती है तो लिख लो सरल रेखा पर गिरने वाली वह रेखा जो सम कौण बनाती है लंब रेखा कालाती है ध्यान दीजिए, रेखा खंड, एंड की मतलब इसे ऐसे कह सकते हो, बच्चा, लाइन सेग्मेंट, लाइन सेग्मेंट, एंड रेडियस आप सरकल, इसकी डेफनेशन कैसे बताएंगे, परिभासा कैसे बताएंगे, देखिए, इसका एक देमो देखिए, अगर ये ए भी एक और इसके बीच में कोई मैं एक पार्ट कार्ट डालूं, इसको निकाल लूं, PQ, मैंने इतना कार्ट के निकाल लिया, और ये PQ मैंने निकाल के यहां बचा, इसको बच्चा स्थापित कर दिया, तो ये जो PQ है, वो क्या है, ये रेखा खंड है, A, B, पूरा क्या था, एक की लिमिट नहीं होती है Bumm sustainability non Limit लेकिन रेखा खंद में कभी किसी बी तरफ एरो नहीं होता है इसका यह निसानी होती कि टुकड़ा होता है इसकी परिफासा आप लिख सकते हो कि रेखा के किसी भी भाग को रेखा खंड कहते हैं अगला है ब्रित्त की त्रिज्या क्या होती है आप लोग लिख लो परिभासा लिखना है बच्चा किताब में यही कहा है आपके सवाल में ना इंत में नोट करो मूँ फैला के देखो मत कापी किताब लेके आया करने बहुत मार पड़ेगी जानलो अभी पता है करना है तो मैं आफ लेख अट करते हैं जो बीच औ बीच में होता उसे केंद्र बोलते हैं सेंटर अर्य इडिय लाइन जो होती इ्च्चा खालाती है यह लेकिन पाले कुछ परिशय तो हो जाए यह सैंटर है बीच ऑ बीच में जो है केंड र हिंभी में में हें इंग्ली publi स बृत के किंद्र को परिधी से मिलाने वाली रेखा तिरिज्या कहलाती है तो यह आपके जो सवाल थे ना उसमें के चार डिफिनिशन हो गए बच्चा इसमें एक और पूछा है लाश्ट में वर्ग वर्ग पूछा है बड़ा आराम से इसका परिवास आप देलोगे चलो भर लिख लो इसका भी वर्ग क्या होता है देखो वर्ग को इंगलिश में स्कॉाय को वाटी जी स्क्वायर तो बच्चा स्क्वायर जो होता है आईसा होता है ये बच्चा बहुत सीधा साधा होता है ये कब हो लुसमज में आ रहा है ना देखो वर्ग इसकी ये भुजा अगर दो है तो ये भी दो ही होगी ये भी दो होगी और ये भी दो होगी इसकी परिभासा जिसकी चारों भुजाएं आपस में समान होती है वो वर्ग कहलाता है तो इस तरह से आपका exercise 5.1 का question number second का सारा जो part था वो clear हो चुका बच्चा है कि यदि दो बिंदूओं A और B के बीच एक बिंदू C ऐसा इस्थित है कि A C बराबर B C है तो सिद्ध कीजिए कि A C equal half A B देखो यह है बच्चा लोग exercise आपका 5.1 class 9th की NCRT math तो देखो हम इसको इसके according बना लेते हैं हमने इसे बना लिया कह रहा है कि A और B के बीच में एक बिंदू है C हमने कर लिया सिद्ध करने को कह रहा कि A C जो है बच्चा लोग वो क्या है हाफ A B के बराबर है और यहां एक condition दिया है कि A C जो है वो B C के बराबर है मतलब कि A C यहां से यहां जो है यह B C के बराबर है यानि इनका कहने का मतलब ये इसका मद्धविंदू है ठीक है तो चलो देखो सिंपल सी बात है हम इसी से चलते हैं हम जानते हैं कि अगर यहाँ पर हमें A B निकालना है क्या निकालना है A B तो यहाँ आप लिखो A B equal आप जानते हो A C धन ये B C होगा बोलो होगा की नहीं होग होगा ना भाया अगर हमें पूरा निकालना है पूरा ना तो हम क्या करेंगे ये ये दोनों 40's , यह चाहने के लिए लिए 4 इसको नहीं लिखना है आप देखो क्या होगा आगी समझने की कोशिस करो इसको क्या है इसका पूरा कहानी आप यहां पे चुकी दिया है AC equal BC दिया है यहैंनि AC की जगा पर आप BC लिख सकते हो लिख सकते हो ना और भी कुछ लिख सकते हो क्या AC की जगा पर BC तो चलो कर लेते हैं देखो AB equal AC की जगा पर हम क्या लिख ले BC सी देखो इसमें जो सिद्धा करना है थोड़ा सा अलग है क्या क्या कह रहा है कि एसी कोल हाफ एभी ठीक है ओके नो प्राब्लम चलो लिखते हैं यानि हम कह सकते हैं कि इसके अकॉर्डिंग हम बी सी की जगा पर एसी लिख सकते हैं तो हमारा यह तो एसी पहले था वैसे हो गया इस बी सी की जगा पर हम एसी लिख देंगे तो आप समझ गए अब कि यह एबी कॉल हो जाएगा टू एसी इतना तो आपके दिमाग में गुज दो इसे आप ऐसे लिख सकते हो एसी कोल वन अपान टू इन्टू एवी यह लिख सकते हो चाहे बीच में गुड़ा का चिन लगाओ या ना लगाओ दोनों का मतलब एक ही होता है अगर इसका गुड़ा करोगे तो फिर वैसे हो जाएगा एब अपान टू हो जाएगा लेकिन ह आप यहां लिख दो इति सिद्धम हैंस प्रूब्ड क्या लिखोगें हैंस प्रूब्ड इति सिद्धम हो गया आपका कुष्चन नंबर जो था फॉर वाला हो गया अगला देखो देखो अगला सवाल कह रहा है कि प्रस्ण चार में यानि कि जो अभी आपने देखा कुश्चन नमबर फोर उसमें सी रेखा खंड एबी का मद्द बिंदू है यानि कि मिडल पॉइंट है वो बात आपने समझ लिया था बिल्कुल है मद्द बिंदू है आगे कही रहा है कि सिद्ध कीजिए कि एक रेखा खंड का एक और केवल एक ही मद्द बिंदू होता है मतलब एक से अधिक मद्द बिंदू नहीं होता है तो बाई सिम्पल सी बात है अगर कोई चीज है उसमें कहें कि इसका मद्द बिंदू बताओ बीच ओ बीच कहां होगा तो एक ही जगा होगा, एक साधी तो नहीं होगा लेकिन उनको सिधह करके दिखाओ, तो सिधह करने के लिए क्रोगे, देखो जैसे अगर मान लो कि किसी को सिधह करना है, सिधह कीजिए कि वह चौर है, मतलब वह चौर है, तो क्या करोगे, आप उसका पुरूफ। उसे बुराइया धूंड़ोंगे अगर उस तरह से मिलते हैं तो मतलập चोर है ने इसे इमानदार है तो वैसी एक ही मद्द बिंदु है, हम मानते हैं चलो चलो इसके दिक मद्द बंद बंद हैं हम इसको परक्षते हैं, तो हमने मान लिया कि महना इसका आप लिख लो माना D इसका एक दूसरा मदबिंदू है ठीक है इसे आप लिख लो English में लिख लो D is another midpoint of AB तो अगर हम इसका एक मदबिंदू D मान लें तो क्या हो जाएगा अब बताओ हम C को अंदेखा करते हैं C मान लो है ही नहीं आप लेकी अथा लेकिन हमें AB निकालना भी है अद इक मान दुकने रो, A और D वह कहान से आया अब ही आपने समática 만 जो चव्मादी उसमें क्या सीध्डिकिया था AD c in वान अपान टू एबी बोलो सिद्ध किया था कि नहीं अभी अभी सिद्ध किया था ना जब आपने इसको डी को नहीं माना था C को माना था तो आपने C दिका था AC बराबर 1 बटा 2 AB C दिका था ना हमने कौन सी बुराई किया आपने C की जगा मर्देविंद्रव D मान लिया तो जब D मान लिया तो C की जगा पर D हो गया यह इतना हो गया हो गया ना इसको लिख लों फटा-फटardो हो गया क्या हो गयािए यह समीकरण ने हो गया समी कर अब समीखार एक और दो से समीखार दो से आप देखो तो समीखार एक और दो में बच्चा लोग इसका right side बराबर है देखो इधर भी वहीजक्व है यहां भी वही है है ना तो अगर किसी के समी करण के एक पक्ष बराबर है दूसरे समी करण के तो उसका दूसरा पक्ष एटोमेटिक कहने का यह मतलब है कि यह चाहता है कि जो AC है वो AD के बराबर है मतलब AC वो AD के बराबर है इसका कहने का यह मतलब है कि दोनों का जो मद्ध बिंदू है वहीं पर जा रहा है अगर यह अलग अलग आया होता तो सिद्ध हो जाता कि यह मद्ध बिंदू है लेकिन जो AC है, AC, उसी के बराबर AD है, AD का कोई अलग से मान नहीं आ रहा है, देखो हो गया बराबर न, यानि अगर AC हम बोले हैं, बच्चा लोग ये 5 cm था, तो AD बोल रहा है कि हम भी 5 cm रहेंगे, उससे कम नहीं होंगे, तो अगर AC 5 था, तो AD 5 कई से होगा, सोचो हो सकता है क्या नहीं होगा न, भाई अगर यहां तक 5 है, तो यहीं तक 5 कई से होगा, जादा होगा न वो, यानि ये इक्स्पेंड करना चाहता है, समझ गए न, अब नीचे लिख लो, इससे सी दोता है कि AC और AD एक ही जगा है, और किसी भी मतलब संख्या रेखा का या फिर ऐसे कहलो तो किसी भी रेखा कंड का एक से अधिक मतलबिंदू नहीं हो सकता है, ठीक है, इसे जल्दी से लिख लो, फटा फट लिखते चलो, और अगर भी तक आपने क्लास को लाइक नहीं के तो जल्दी से करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आई का नान करना नहीं भूलन आक॥ि जो कह रहा है यही आक॥ि की बात कर रहा था, बुक में यह चित्र बना था, इसलिए इसको ऐसा लिखा था, मैंने यह अब елिया इसमें कह रहा है, यह यह धिक के बराबर देला, Deperdале ज्यान देना मतलब यह जो AC है, वो BD के बराबर है, यानि जितना यह AC है, उतना ही यह BD है ऐसा यह कह रहा है तो क्या करोगे अब AC और BD के बारे हम बोल रहा है तो AC BD निकाल लो चलो AC पराबर हम निकालेंगे A और C इसको किनारे कर दो हम इतना अगर लें तो आप यह सोचो कि अगर इसके बीच में टुकड़ा है तो AC बनाने में क्या क्या परियोग हुआ भाई AB और धन BC न तो बच्चा इसे लिख सकते हो AB धन BC यह समी करन एक उसके बाद अगला अगर हम बात करें तो क्या है BD BD अब BD बनाने में क्या क्या उपियोग हुआ भाई येतना BD देखो BC और CD न तो क्या लिखोगे BC धन CD यह ओगया समी करन दो क्या करोगे समी करन एक और दो से समी करन एक वा दो से समी करन एक वा दो से चुकी कह रहा था कि जो AB है वो CD के बराबर है तो बच्चा समी करने एक वा दो से क्या करोगे A, B वा ऐसा नहीं लिखो थोड़ा गडबर लग रहा मुझे यह ऐसा सही नहीं है आप पहले लिखो इधर साइड में लिख लो यहां कम अच्छा लग रहा नीचे सही नहीं है इसके बाद यहां लिखो लिखो चू की A, B, C, D यह दिया है बई ब्रेकर्ट में लिख लो चाहिए दिया है दिया है इफ लिए A, B कमान रख दो बच्चा A, B, C, D के बराबर है न हमने निकाला किस कमान है A, C का निकाला है न कुछ गड़बर हो रहा है क्या A, C, B, D के बराबर है A, B नहीं दिया होगा इसमें यह देखो A, C A, C, B, D के बराबर है तब ही तुम्हें कंफ्यूज हो गया बच्चा A, C किस के बराबर है B, D के आप ठीक है तो A, C कमान यहां से लाके रख दो A, B, D, B, C बराबर B, D कमान विला के रख दो इसमें B, C, D, C, D क्या है B, C, D, C, D यह क्या है दिया गया था अब क्या आप तो सिंपल सा है यार यह देखो A, B है यह B, C है यह B, C है यानि आप B, C से B, C काट सकते हो चुक इधर आएगा तो माहिन से घड़ जाएगा इस तरह से आपके पास बचेगा A, B, C, D नीचे लिखो इति सिद्धम इति सिद्धम आताह सिद्ध हुआ आताह सिद्ध हुआ हैंस प्रूब्ड सिद्ध हो गया कि A, B, C, D के बराबर है इसमें ये सब कुछ बोला था मुझे कुछ निकरना था हमने क्या किया A, C, B, D का मान निकाल लिया तो A, C निकालने के लिए हमने A, B, C जोड़ा बड़ सिम्पल सी बात है अगर A, C निकालेंगे तो बीच में है और हमारे Facebook पेज को लाइक करें क्योंकि आप ही एक लास देख रहे है PVR Study के Facebook पेज और PVR Study के YouTube चैनल पर तो बहुत बहुत शुक्रिया इस तरह से आप बड़ी-बड़ी कलास देख सकते हैं लाइब देख सकते हैं पूरा एक्सरसाइज पूरा चैप्टर एकी दिन में खताम हो जाए